तो आज मैं शेविंग कराने के लिए गया था दोपहर में, तो नाइयों से मुलाकात हुई। एक, एक नाई बहुत अच्छे थे, वो ऑलमोस्ट उनको मैं शायद क्लास के बाद या फीडबैक दूंगा जब करने के लिए, वाज वेरी एंथुसियास्टिक फ्रॉम पुणे। तो बात चल रही थी भगवान के नाम के बारे में इत्यादि इत्यादि। तो दूसरे नाई बोलने लगे, ये बताइए कि इस भगवान के नामों में सर्वश्रेष्ठ नाम कौन सा है? तो मैं समझ गया था कि इनका कोई ओपिनियन पहले से है, उसी को हमसे सुनना चाहते हैं। हमने कहा भाई जीव गोस्वामी जी भक्ति संदर्भ में उद्धृत करते हुए कहते हैं भगवान कृष्ण के वक्तव्य को कि मेरे सारे नामों में प्रमुख नाम क्या है? कृष्ण नाम। नहीं नहीं ये बता, अब संतुष्ट नहीं हुआ वो, कहते नहीं नहीं सबसे मुख्य नाम कौन सा भगवान का? मैंने कहा देखिए अगर आप मुख्य में हीनता और उपादेय वाली बात कर रहे हैं तो फिर ऐसा तो गलत नहीं, गलत है, भगवान के सारे नाम बराबर हैं। नहीं नहीं फिर भी सबसे महत्वपूर्ण नाम क्या है? हमने कहा फिर भी आप सुनना चाहते हैं तो भक्ति संदर्भ में लिखा हुआ है, हम शास्त्र से बता रहे थे। नहीं, कृष्ण का नाम श्रेष्ठ नहीं है, राम का नाम श्रेष्ठ है। हमने कहा दोनों में भेद दिख रहे हैं, क्यों? कहते कि राम का नाम बोलना मुश्किल, इजी है और कृष्ण का नाम बोलना डिफिकल्ट है। हमने कहा बोल तो रहे हैं आप। कहते कोई, फिर बोलते कोई कृष्ण का नाम बोल सकता ही नहीं शुद्ध से। हमने कहा आप बोल तो रहे हैं कृष्ण का नाम। क्वाइट इंटरेस्टिंग, कोई कृष्ण का नाम बोल ही नहीं सकता है। क्या नहीं बोल सकता? कृष्ण का नाम बोल ही नहीं सकता है। <laughs> हमने कहा आप इतनी बार तो कृष्ण कृष्ण बोल रहे हैं। दूसरा नाई भी हंसने लगा, अरे जबरदस्ती बहस कर रहे हैं। हमने कहा नहीं तो कृष्ण तो बोल रहे हैं ना आप। तो फिर उसके बाद देखिए अब नाई स्टैटिस्टिक्स के व्यक्ति हो गए, पूरे विश्व में तीस परसेंट लोग भी नहीं हैं जो कृष्ण का नाम ठीक से बोले। हमने कहा क्या आप इस सर्वे करके आए, सबसे पूछवा करके भाई बोलो कृष्ण कृष्ण। तो ये है कलयुग के लोगों की स्थिति। वैसे तो खैर चलिए भगवान का नाम लिया, झगड़ा भी कर रहा है कृष्ण कृष्ण राम राम तो अच्छा है, लेकिन ऐसा स्टैटिस्टिक्स देना। फिर एक बड़ी मजेदार, जो ये तो खैर इस साइड वाले थे जो मेरी शेविंग कर रहे थे, वो सिंसियर व्यक्ति थे, वो पूछ रहे थे कैसे भगवान के पास जाएंगे, मुक्त कैसे होंगे, इंडिपेंडेंस डे कैसे मुक्त होंगे। तो उनको मैं बता रहा था भगवान का नाम उच्चारण करना। हमने कभी आप अंतकाल में जो भगवान का स्मरण करता है भगवान के पास चला जाता है, तो इसलिए हम जीवन में नाम जप करते हैं। तो कहते हैं अच्छा तो जीवन भर पाप करे और अंत में भगवान का नाम ले ले। तो हमने कहा ये जो आप शेविंग कर रहे हैं मेरी, तो ज़रा उस तरह से मेरे को दीजिए, मैं आपकी करता हूँ। कहते नहीं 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 आप बिल्कुल एकदम से मेरे को सोचा मैंने क्या उत्तर दूंगा। कहा <laughs> ऐसा करिए कि शेविंग का जो उस तरह मुझे दे दीजिए, मैं आपकी शेविंग करता हूँ अभी। कहते नहीं नहीं आपको अभ्यास नहीं है। It was just like hitting him in the <laughs> कहने का भाई ये बताओ कि एक आपकी जान नहीं जाएगी इसमें, कोई बहुत बड़ा काम तो है नहीं उस तरह चलाना, बहुत बड़ा काम तो नहीं है, बहुत सारे नाई चला ही रहे। मरते समय बिरला ही कोई व्यक्ति भगवान को स्मरण करता है, तो यानी ये तो बहुत बड़ा परफेक्शन है। और नाई तो चप्पे चप्पे पे घूम रहे हैं ना। तो हमने कहा यहाँ आप इत-, आप इतना मतलब विश्वास ही नहीं कर रहे हो कि मैं इसको, इस अभ्यास को किए बिना, शेविंग का अभ्यास किए बिना उस तरह चला सकता हूँ, और आप सोच रहे हैं कि बिना अभ्यास किए बिना भगवान, आ, बिना अभ्यास किए आप भगवान का स्म-, नाम कर लोगे। हमने कहा पता भी तो नहीं चलता लोगों को मरते समय करना क्या है।
Anyhow he was very much interested. सुबह तीन बजे उठ जाते हैं, वृंदावन में ही रहते हैं। So had has faith on Vrindavan like that. मैंने कहा भाई लेकिन दिक्कत क्या है? मैंने कहा करते क्या हो तीन बजे? ऐसे ही कुछ कुछ भगवान का स्मरण करते हैं, गुजरते हैं। उन लोगों को पता ही नहीं कि तीन बजे उठ के करना क्या है। मैंने उनको बताया आप बिल्कुल इस्कॉन के पास रहते हैं। मैंने कहा आप जाइए iskcon vrindavan मंदिर में जाइए, मंगल आरती जाइए, लाइक that. वक्तुम समर्थ होपि न वक्तु कश्चिद अहो जनानाम व्यसनाभिमुख्यम। महाराज कुलशेखर कहते हैं कि लोग बोल सकते हैं, अभी सामर्थ्य है बोलने का, जीव दिए हैं भगवान बोलने के लिए, मनुष्य का जीवन दिए, लेकिन नहीं बोलते हैं। तो कहेंगे ऐसा तो ये इनका कितना बड़ा व्यसन है। तो कहेंगे ऐसा क्यों कहते हो? क्योंकि जो व्यक्ति भगवान का नाम इस जीवन में बोलता है या मरते समय बोलता है, तो मरते समय ऐसे तो बोलेगा नहीं जब तक जीवन में नहीं बोलेगा। तो भगवान उसको ऐसी गति देते हैं जिसके आगे जगत की हर वस्तु यानी ब्रह्मलोक भी लकड़ी और पत्थर के समान हो जाता है। Just see the good fortune. चलिए, अब हम लोग ने पिछले श्लोकों में सुना, आज हम लोग shrimad bhagavatam के तीसरे स्कंद के नवे अध्याय के दसवें श्लोक को पढ़ेंगे और एक दिन में नहीं हो पाएगा। अगर आप अलाउ करेंगे तो साढ़े आठ तक करके पूरा कर देंगे, जैसा आप चाहें, मतलब जैसा आपकी व्यवस्था हो। आठ बजे के बाद बिल्कुल कंपलसरी नहीं है, जो सुनना चाहे वो सुने, और जिसको और कोई सेलिब्रेशन में जाना हो तो वहाँ जाए, कोई दिक्कत नहीं है। देखते हैं कैसा क्या सब बनता है, क्योंकि एक्चुअली नहीं कर पाऊंगा शायद मैं एक दिन में, लेकिन बहुत ज़बरदस्त बात आ रही है। पिछले श्लोकों तक यही बात आ रही थी कि जो लोग भोगों में पड़े हुए हैं वह भाई इसी जगत में बार बार आते रहते हैं, मुक्त नहीं होते हैं। तो मान लो कोई कहे कि भाई जो अविवेकी हैं, जो अपने को देह मान रहे हैं, वो करें भक्ति, ये सब अज्ञानी है, ये लोग भक्ति करें। हम तो ज्ञान से युक्त हैं, हम तो विवेकी हैं, हम तो भोग में नहीं पड़ रहे हैं, तो हमें भक्ति करने की क्या ज़रूरत है? ये कथा वथा हमें क्या ज़रूरत है सुनने की, ये नाम जप करने की क्या ज़रूरत है? In case in point is Prakashanand Saraswati. Prakashanand Saraswati Saraswati आपके बारे में आप जानते ही होंगे, वह का, काशी में एक सन्यासी थे और उनके साठ हजार सन्यासी शिष्य थे, और वो दिन रात वेदांत सूत्र पढ़ते थे, वे इंद्रिय तृप्ति नहीं करते थे। लेकिन ना तो भगवान को भोग लगाना, ना भगवान का नाम उच्चारण करना, ना भगवान की कोई सेवा करना, ऐसा कुछ भी नहीं, बस वेदांत पढ़ते हैं। तो विवेक तो बहुत है, क्या आत्मा है क्या अनात्मा है, इस सब का विवेक उनको है, इंद्रिय तृप्ति में नहीं लग रहे हैं। लेकिन जब उनसे कहा गया श्रीमन चैतन्य महाप्रभु से मिलने के लिए, तो कहते हैं ये चैतन्य, ये चैतन्य, ये चैतन्य, ऐसा कहकर तीन बार बोलते हैं, और उनका महाप्रभु के प्रति कोई आदर नहीं होता। इस देह से भी अनासक्त और भगवान की कथा से भी अनासक्त, ये हैं ज्ञानी लोग।
तो ऐसे लोग जो भले ही इस जगत से अनासक्त हों लेकिन भगवान से विमुख रहते हैं, विमुख मतलब नॉट इंटरेस्टेड, भगवान की कथा से, भगवान की सेवा से जो विमुख रहते हैं, तो वह भी मुक्त नहीं होंगे। कुछ अगर आप विचार कर रहे हो तो कैमू तो दिख रहा है कि जो लोग इस जगत में अनासक्त हैं लेकिन भगवान से विमुख नहीं हैं, विमुख हैं सॉरी, भगवान की कथा वथा नहीं सुनते, तो वह भी मुक्त नहीं हो सकते। तो जो विश्व में लगा है उनका तो कहना ही क्या। यह नहीं सोच लेना कि हम मतलब क्या कहते हैं राख लपेट के घूम रहे थे उधर इधर से उधर, ये बारह साल तक हाथ ऐसे खड़ा करके रखे हुए हैं, सोए नहीं हैं, तो हम मुक्त हो गए। ये अभिमान हो सकता है उस व्यक्ति का, और ये भ्रांति हो सकती है उस व्यक्ति के चेलों की। गुरुजी बहुत तपस्या कर रहे हैं, कपड़ा भी नहीं पहनते हैं, बाल शेविंग भी नहीं कराते, बाल उखाड़ लेते हैं, या और कुछ भी तपस्या का हम धारणा कर सकते हैं। तो उनसे पूछो वो क्या भागवत को जानते हैं? भागवत भागवत किस चिड़िया का नाम होता है? गुरु से पूछो, गुरु जी से पूछो कि भागवत का पहला श्लोक क्या है, आखिरी वाला बता दें। <laughs> अगर पहला नहीं वाला, पहला वाला लंबा है तो आखिरी बता दें, नाम संकीर्तनम यस्य सर्व पाप प्रणाशनम। नहीं बोलेंगे, और नहीं बोलेंगे तो मुक्त नहीं होंगे। बहुत गंभीर बात बोली जा रही है यहाँ पे। आप कृष्ण भावना को के भक्तों को छोड़ दें अगर, तो बाकी सारे बड़े बड़े साधु सन्यासी घूम सकते हैं जिनका कृष्ण भावना से, कृष्ण भक्ति से, Krishna katha से, नाम से, प्रसाद से कोई संबंध नहीं है दूर दूर तक। और वो खूब तपस्या करते हैं, वो खूब तपस्या करेंगे, लेकिन भगवान के प्रति क्या भाव है? वो तो मनुष्य है, हैं महापुरुष हैं, हम सम्मान करते हैं, अच्छे व्यक्ति थे, अब कहाँ भगवान स्वर्गवासी हो गए, <laughs> समथिंग ब्रह्मलीन हो गए, ब्रह्मलीन श्री कृष्ण। उनको पूरा ब्रह्मलीन नहीं, ब्रह्मणो प्रतिष्ठा श्री कृष्ण, जो ब्रह्म की प्रतिष्ठा है वह श्री कृष्ण। ऐसा कहाँ समझ रहे हैं? ऐसा सब लोग समझते हैं? आप लोग ना इसको बहुत हल्का लेते हो। आज मैं उस नाई को बताया, ऑब्वियसली जब मेरा वो यहाँ पे शेव कर रहा था तो मैं ज़्यादा बोल नहीं सकता था, नहीं तो मैं इस क्लास को देने में समर्थ नहीं हो पाता, गर्दन उर्दन छिल जाती। तो हमने कहा, मैंने कहा, वो कहना बताओ बताओ, हमने कहा पहले चला लो। तो <laughs> कह रहे मुक्त कैसे होंगे? हमने कहा पहले आप हमारे बालों से हमको मुक्त, दाढ़ी से मुक्त कीजिए, फिर हम बताएंगे अभी आप खतरे वाले जोन में हैं। मैंने कहा जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेत्ति तत्त्वतः त्यक्त्वा देहं पुनर्जन्म नैति मामेति सो अर्जुन। ये सामान्य बात नहीं भक्तों की, आपको पता है कि ब्रह्म ज्योति के स्रोत भी श्री कृष्ण हैं। ये लोगों को नहीं पता है, ये असलियत लोगों को नहीं पता है। पता है? नहीं पता, तभी तो वो हल्ला कर रहे थे कि कृष्ण राम और ये सब भेद, और देख रहे तत्व का कितना बड़ा नुकसान है। मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, श्लोक का मतलब सार ये है कि अगर कोई जगत से विरक्त भी हो ऐसे समझिए, जो जगत में ना भी आना चाहता हो, बिल्कुल भी, बिल्कुल नहीं आना चाहता है, मोक्ष चाहता है, लेकिन भगवान की कथा से विमुख है, यानी कि भगवान से ही विमुख है, भगवान की बात भी नहीं सुनना चाहता है, तो उसको जगत में आना ही पड़ेगा, यद्यपि वह आना बिल्कुल नहीं चाहता है। समझे आप? जहां आप बिल्कुल नहीं जाना चाहो वहां फिर झोंका जाए, इसका मतलब है कि पनिशमेंट दिया जा रहा है और ज्यादा। विचार कीजिए, आप विचार कीजिए कि मैं भोग में लगा हुआ हूं, तो अब मैं दोबारा इस जगत को प्राप्त करूं तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मैं तो इस जगत में आना रहना चाहता हूं। लोग बोलते हैं ना कि दोबारा जगत में ले, जन्म लेने में क्या दिक्कत है, तो वो तो उसको तो नहीं पनिशमेंट कहा जाएगा, है ना। लेकिन जो जगत में आना ही नहीं चाहता लेकिन भगवान से विरुद्ध है, तो उसको दोबारा जगत में आना पड़ा तो ज्यादा पनिशमेंट हुआ कि नहीं? एक्चुअली ये चीज अब <laughs> कृष्णा मर्जी अभी मुझ, मुझे भी अभी क्लिक कर रही है। It was not I watch I plan to speak, लेकिन है ना इंटरेस्टिंग बात। ये जेल में कोई कुछ लोग होते हैं जेल हो जाते हैं, फिर आप बाहर मान लो आ गए, फिर वही काम करेंगे, फिर जाते हैं। तो जेल में जो मतलब जेल में जाना सबसे बुरा ना लगे तो एक सेल से दूसरे सेल में जाए तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो जेल से बाहर ही निकलना चाहता है और उसको जबरदस्ती जेल में डाला जाए तो उसके लिए बहुत बड़ा पनिशमेंट है। तो जबरदस्ती क्यों डाला जाएगा? क्योंकि गलती उसकी है, और गलती है वो भगवान, वो गवर्नमेंट से विद्रोह में चल रहा है। तो माया देख रही कि इसका भगवान के प्रति कोई सम्मान की भावना नहीं है, भगवान कृष्ण के प्रति वह मनुष्य बुद्धि लगता है, मर्त बुद्धि रख रहा है। तो ऐसा व्यक्ति भी यह संसरंती, इस जगत में वापस जन्म लेगा। मेरे पीछे बोलिए। तो यानी यहाँ बार बार दिखा रहे हैं कि व्यक्ति को कथा से विमुख नहीं होना चाहिए। और देखिए भक्तों, डर के मारे कथा में नहीं आना चाहिए। ये, ये श्लोक डरा नहीं रहा है, देखो तुम कथा में नहीं आओगे ना तुम्हें दोबारा जन्म लेना पड़ेगा, <laughs> तो ये कोई तरीका नहीं है, ये आशय नहीं है कहने का। कहने का अर्थ आशय ये है कि जो भगवान की कथा में एकदम इंक्लाइंड नहीं है उसको भगवान से कोई प्रीति ही नहीं है। जब प्रीति ही नहीं है तो मोक्ष क्या करोगे लेकर के, तो भगवान के पास जाके क्या करोगे? तो मेरे पीछे बोले, अहन्यापृतार्थ करना निशिह निश्चयाना नाना मनोरथ धिया क्षण भग्न निद्राः।
अहन्यापृतार्थकरणा निशिनिः शयाना नाना मनोरथ धिया क्षणभग्न निद्रा।
दैवा दैवा हथार्थ रचना ऋषयोऽपि देव युष्मत् प्रसंग विमुखा इह संसरन्ति।
दैवाहतार्थरचना ऋषयोऽपि देवा युष्मत्प्रसङ्गविमुखा इह संसरन्ति।
अहन्यापृतार्थ करणा निशिनिः शयाना नाना मनोरथ धिया क्षणभग्न निद्राः।
अहन्यापृतार्थकरणा निशिनिः शयाना नाना मनोरथ धिया क्षणभग्न निद्राः।
दैवा हथार्थ रचना ऋषयोऽपि देवायुष्मत् प्रसंग विमुखा इह संसरन्ति।
दैवाहतार्थरचना ऋषयोऽपि देवा युष्मत्प्रसङ्गविमुखा इह संसरन्ति।
अहन्यापृथार्थ अहन्यापृतार्थ करणा निशिनिः शयाना नाना मनोरथ धिया क्षण भग्न निद्राः।
अन्यापृतार्थकरणान्निशिनिः शयाना नानामनोरथधिया क्षणभग्ननिद्राः।
दैवाहथार्थ रचना ऋषयोऽपि देवायुष्मत् प्रसंग विमुखा इह संसरन्ति।
दैवाहतार्थरचना ऋषयोऽपि देवा युष्मत्प्रसङ्गविमुखा इह संसरन्ति।
इससे पहले इस श्लोक में जाऊँ, बहुत अच्छी बात आपको फिर से बताऊंगा। जब मैं शेव कराने गया तो एक ग्रीन टी शर्ट था, मतलब सोने वाली टी शर्ट थी, उसे पहन के गया और उस नाई ने बोला आपसे मिलके हमको बहुत अच्छा लग रहा है। I was just strikingly, just struck me. मैंने कहा ये यार काम करता है। अगर आप भगवान की बात किसी जीव को बताते हो और थोड़ा सुकृतिवान है, जो चाहे ग्रीन टी शर्ट में जाओ, चाहे गॉगल्स लगाओ, उसने लगाए थे, कुछ भी करो, लाल पीला नीला कुछ भी पहनो, उसको अच्छा लगेगा। I was just struck, ऐसा लगता है कृष्ण बोल रहे हैं उसके थ्रू। मैं एग्जैक्टली कृष्ण की बात तो बता रहा था, गीता से भागवत से बता रहा था, कह रहे आपकी बात आपसे मिले हमको बहुत अच्छा लग रहा है। मैंने क्या कर दिया, अब तो नॉर्मली नाई लोग बात करते हैं, मैं उससे नाई से बात कर रहा था। Krishna, you speak about Krishna, हर जीव कृष्ण का प्रेमी है। मैं उसको नाई के रूप में नहीं देख रहा था, मैं उसको देख रहा था कि ये भी कृष्ण के बारे में जानना चाहता है, ये कृष्ण का प्रेमी। इमीडिएटली आपका ना एटीट्यूड चेंज हो जाता है और जैसे ही आप कृष्ण के बारे में बताएंगे उसको अच्छा लगेगा। तो ये कल्याण प्रभु कहते हैं कौन मिलेगा प्रीचिंग करने के लिए, जाओ जाओ मैं बता दूंगा, जाओ उसी के यहाँ शेव कराने जाना, पैसे मैं आपको स्पॉन्सर कर दूंगा और आप जाकर उसे प्रीचिंग करना, <laughs> मैं बस शक्ल दिखा दूंगा आपको। नाई, नाई को प्रीचिंग, नाई को नहीं जी, जारे देखो तारे कहो कृष्ण उपदेश। This is amazing, this is amazing, this is really amazing. ऐसा कभी भी नहीं हुआ कि नाई पूछा हो कृष्ण के बारे में, वो इतना पीछे लग गया कि वो धीरे धीरे शेव कर रहा था कि पूछो इनसे, पूछो पूछो। Very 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 nice person. उसने मेरा नंबर लिया। कहाँ कौन कस्टमर मिल जाए कृष्ण भावना के लिए, अमेजिंग है। अब आप बताइए, है ना कृष्ण कॉन्शियसनेस अमेजिंग कि आप दाढ़ी बनाते बनाते भी गीता पे बोल सकते हैं। मैं जब बैंक गया था कल, तो मैं बैंक बैंक में देख रहा था, मैंने कहा यहाँ तो कोई संभावना नहीं है कृष्ण के बारे में बात करने के लिए। क्या कोई सोच सकता है कि नाई की दुकान में गीता का प्रवचन चलेगा? कभी सोचेंगे कि आप शेविंग और सलून, सलून में जा रहे हैं तो, अ, Krishna katha होगी, and you can talk about Krishna there also. मरते दम तक भी कर सकते हैं। इस ज्ञान के लिए आपको भूखा होना चाहिए कि मैं कृष्ण भावना का ज्ञान और प्राप्त करूं, और प्राप्त करूं, और प्राप्त करूं, और कहीं भी आपको ये मौका मिल सकता है कृष्ण की असीमित सेवा करने के। कि कृष्ण के बारे में दूसरों को बोलना, ये कृष्ण की असीमित, कृष्ण की असीमित सेवा है। भागवत में चौथे स्कंद में आएगा, देखना आप।
कितनी सुंदर बातें हैं। चलिए फिर से सुनते हैं। अहन्यापृथा अहन्यापृतार्थ अहन्यापृतार्थ करना निशिनिः शयाना नाना मनोरथ धिया क्षण भग्न निद्राः।
अहन्यापृतार्थकरणा निशिनिः शयाना नानामनोरथधिया क्षणभग्ननिद्राः।
दैवाहतार्थ रचना ऋषयोऽपि देवायुष्मत् प्रसंग विमुखा इह संसरन्ति।
दैवाहतार्थरचना ऋषयोऽपि देवा युष्मत्प्रसङ्गविमुखा इह संसरन्ति।
बोलिए।
अन्यापृतार्थकरणा निशिनिः शयाना नानामनोरथधिया क्षणभग्ननिद्राः।
अहन्यापृतार्थ करना निशिनिः शयाना नाना मनोरथ धिया क्षण भग्न निद्राः।
दैवाहतार्थरचना ऋषयोऽपि देवा युष्मत्प्रसङ्गविमुखा इह संसरन्ति।
दैवाहतार्थ रचना ऋषयोऽपि देवायुष्मत् प्रसंग विमुखा इह संसरन्ति। हमेशा मैं दूसरों का ही मजाक नहीं बनाता, आज अपना मजाक बनाता हूँ। सुबह क्लास हो रही थी, भक्त क्लास दे रहे थे, हमें देने का अनुभव है, लेने का अनुभव कम है। तो अब नींद आए, <laughs> सुबह तीन बजे के उठे हुए थे, नींद आ रही थी, तो हमने थोड़ा <laughs> वीडियो, पहले तो बहुत पानी मारा, नहीं सम, नहीं संभली नींद, तो हमने वीडियो ऑफ कर दिया, ऐसे टेबल पे रख के इतना तेज सोए कि अगल बगल वाले भक्त बोल रहे थे कि आप खराटे भी मारने लगे थे। <laughs> तो अब आप समझ रहे हैं जो वीडियो ऑफ कर रहे हैं वो क्या मस्ती कर रहे हैं। इसलिए जो वीडियो ऑन करने वाले उनको मेरी तरफ से प्रार्थना है, आपके लिए बहुत सारी प्रार्थना ठाकुर जी की, आप बड़े <laughs> हम भी कैसे स्टूडेंट हैं, हम समझ गए। अरे, क्या करें, तीन बजे उठ रहे तो नींद तो आ ही जाएगी ना भाई। <laughs> एकदम प-, पता भी नहीं, बैठे बैठे कराटे मार रहा था, तो बाद में मालूम चाहे रिकॉर्ड में तो नहीं आया। तो अब आप समझ रहे हैं कि वीडियो ऑन करके सुनना, वो भी भागवत सुनना, कितना बड़ा पराक्रम की बात है। बड़ा व्यग्र होकर, ब-, ना व्यग्र होकर, एकाग्र होकर के व्यक्ति सुन पाता है। ये, ये है श्रोता की स्थिति। चलिए, बहुत अच्छा श्लोक है। पता है भागवत को ऐसे सुनना चाहिए जैसे कि एकदम कोई हॉट ड्रिंक पीते हैं ना, मतलब इन द सेंस की चुस्की ले ले करके एक एक शब्द में बड़ा रस है। तो देखते हैं, ऐसे अभक्त गण अपनी इंद्रियों को अत्यंत कष्टप्रद तथा विस्तृत कार्यों में लगाते हैं और रात में उनिद्र रोग से पीड़ित होते हैं। इंसोम्निया है क्या, शेर इतना गिर गया, उनको ठीक से नींद नहीं आती क्योंकि उनकी बुद्धि विविध मानसिक चिंताओं के कारण उनको उनकी नींद को लगातार भंग करती रहती है। आपको कभी अनुभव हुआ है पैसे कैसे आएंगे उसकी चिंता का, ओहो ये नहीं समझ आ रहा। अच्छा कौन सा एग्जाम्पल दूं मैं? जो लोग कमाने में लगे हैं वो जानते हैं अगर इन्वेस्ट किया है या ये किया है, वहाँ हजार तरह के टंटे होते हैं, तो उसमें चिंता लगी रही। अच्छा लग रहा है कि चिंता इधर से कर रहे तो भगवान सोच रहे हैं अरे भाई ये बड़ी चिंता कर रहा है, इसका पैसा बढ़ा दो। ऐसा तो होता नहीं है। आप देखो कि लक्ष्मीपति भगवान नारायण की स्मरण करने से कभी क्लेश नहीं होता, लेकिन लक्ष्मी जी का स्मरण करने से हमेशा परेशानी होती है। वैसे काफी इंटरेस्टिंग है, भगवान को बार बार कूटस्थ, अचल, एक रस कहा गया और लक्ष्मी जी को चंचला कहा गया। ये ये सबसे बड़ी टेंशन लोगों को होती है। एक व्यक्ति बता रहे थे उनके जीजा जी की उतना दवाई का खर्च है समथिंग पचास हजार रुपये पर डे और समथिंग, पर डे बोल रहा हूं मैं, काफी सुखी है। महाराज बता रहे थे, कुछ लोग कहते हैं कि महाराज परम पूज्य राधा गोविंद महाराज एक व्यक्ति का वक्तव्य कह रहे थे कि वो अहंकार में कह रहे, अरे तुम हमसे क्या बोल रहे हो भाई, जितना हमारी मतलब दवाई का खर्चा है उतना तुम्हारी जितनी सैलरी नहीं उतना हमारा दवाई का बिल है। तो क्या ये बहुत उपादेय बात है, बड़ा अच्छी बात है। इसका मतलब है कि आप महारोगी हैं, लेकिन अपने रोग में भी व्यक्ति अहंकार की भावना करता है। वे अति मानवीय शक्ति द्वारा अपनी विविध योजनाओं में हताश कर दिए जाते हैं। ये समझे, वो बनाते हैं कि पांच पांच वर्षीय योजना, लेकिन माया कहती है अच्छा, उसको ध्वस्त करती है। कैसे? जैसे कि आप देख सकते हैं बहुत बड़े बड़े ओवर ब्रिज बनाए जाते हैं और वो गिर जाते हैं। ऐसे जहाज बनाए जाते हैं जिसे कहा जाता है कि गॉड भी उनको डुबो नहीं सकता। वहां कहते हैं अच्छा जरा खेलते हैं, देखते हैं कि जानते हैं टाइटैनिक को बनाया गया था, even God can not make sink this ship. अच्छा let me try, भगवान ने कहा मैं ट्राई करता हूँ, पहली ही यात्रा में वह गिर गया। अच्छा चलिए विचार कीजिए, इस जगत में लोग कुछ महान कार्य करने का प्रयास करते हैं, कुछ बिल्डिंग बनाते हैं, कुछ करते हैं, उसका उद्देश्य क्या है? भगवान से विमुख चलना। तो भगवान अच्छा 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 वही काम फिर से ना, अच्छा इधर आओ इधर आओ, मम्मी लोग पिटाई करती ना, इधर आओ इधर आओ, फिर चाटा मारती। तो उसी प्रकार से माया उस प्लान को ध्वस्त करती है। अब हम नाम ले रहे हैं, ऐसे युद्ध हो रहा है इसराइल में और उनके बीच में, तो मैं ऑब्जर्व कर रहा था कि पैलेस्तीन में कितने बड़ी बड़ी बिल्डिंग बनाई गई, बड़े बड़े अस्पताल, बड़े बड़े बिल्डिंग, और कहीं किसी भी देश में बनाते हैं तो एक व्यक्ति ने बनाया या कुछ लोगों ने मिल करके बनाए, काफ़ी लोगों ने मिल के बनाया, दूसरे व्यक्ति ने आके बम गिरा दी, तो आप कहेंगे युद्ध हो रहा है, लेकिन ये सब माया के एजेंट हैं। इतर तर सुना था आपने शब्द, एक दूसरे से लड़ मर के वो एक व्यक्ति बनाता है, दूसरा व्यक्ति फोड़ देता है, एक व्यक्ति बनाता है, दूसरा व्यक्ति फोड़ देता है, ध्वस्त हो रहा है ना। आप लोग इससे ऐसे रिलेट कर पाएंगे, आप जिन्होंने अपने घर खुद से बनाए हैं वो जानते हैं कि एक घर बनाने में कितना परिश्रम होता है और तोड़ने में ऊपर से एक बम गिरा, खत्म। कितना दुख लगे जरा बताइए। भाई मेरे पास तो पैसे हैं नहीं बनाने के, तो मैं समझ सकता हूँ कि बनाना, उसको इकट्ठा करना, पैसा इकट्ठा करना, उसको कंस्ट्रक्शन करना बड़ा परिश्रम होता है, होता ही है, इज इट नॉट? और फिर एकदम से ख़त्म कर दे, तो ये, ये देख रहे हैं किस प्रकार से ध्वस्त करती जा रही है व्यक्ति, लोगों की इंडिविजुअली और कलेक्टिवली। मुझे याद है सन 2017 में बाली में एक वो आया था वॉल्केनो, क्या कहते हैं, इरप्शन। तो किलोमीटर के किलोमीटर में वो क्या कहते हैं, लावा, लावा और वो धूल पूरा भर जाती है। हमने आंखों से देखा, हमारे मित्र थे सुदामा प्रभु, गौशाला में दिखा रहे, देखो हमारे पिताजी के घर के पास में सब volcano. Can you imagine this volcano? आपके घर के पूरा भा-, वो क्या कहते हैं उसको, लावा और वो भी ऐश, ऐश भर रही। क्या कर सकता है व्यक्ति? यही कह सकता है कि बस इवैक्यूएट कर दीजिए यहाँ से, बस, और तो कुछ नहीं कर सकते ना। सो लाइक दैट। या जितने बड़े बड़े अस्पताल बना जा रहे हैं, फिर नए नए रोग आ जा रहे हैं। यहाँ तक कि बड़े बड़े ऋषि मुनि यदि आपकी दिव्य कथाओं से विमुख रहते हैं तो वे भी इस भौतिक जगत में ही चक्कर लगाते रहते हैं। यहाँ तक कि मतलब इनमें दोनों प्रकार के लोगों का वर्णन हो गया कि भौतिकतावादी लोग हैं, वह तो परेशान होते ही हैं, लेकिन जो ऋषि मुनि हैं, जो अपनी इंद्रियों को संयम करने का प्रयास कर रहे हैं, जगत से अनासक्त हैं, वह भी जगत में बंधे ही रहते हैं, वह मुक्त होते नहीं। उनका माला बाकी है क्या? अच्छा अच्छा, ठीक है, ठीक। लाइट ऑन कर लीजिए, पंखा चला लीजिएगा। देव अर्थात हे प्रभु। देव क्यों कहते हैं? देखिए, देवता मतलब दिव्य शक्तियों से युक्त। भगवान की अवहेलना करके, देव की अवहेलना करके व्यक्ति संपन्नता को प्राप्त नहीं हो सकता है। इसलिए कृष्ण को कहते हैं हे देव। किसके देव? कौन कह रहा है? कह कौन रहा है श्लोक? ब्रह्मा जी। तो ब्रह्मा जी सभी देवताओं के देव हैं और उनके देव हैं Krishna, Vishnu. Can we, can we digest this? जैसे यहाँ पे हम मंदिरों में जाते हैं, भगवान किसी देवता के पास जा रहे हैं, भगवान हम, देवता जी हमको ऐसा कर दीजिए, ऐसे करके वे एक भिक्षुक के समान ब्रह्मा जी बोल रहे हैं।
हे देव, हे प्रभु, हे नाथ, अभक्त गण, ये अभक्त गण एक्चुअली सॉरी ये मिस्टेक हो गया, अभक्त गण संस्कृत में नहीं है, अभक्त गण संस्कृत में नहीं था, वो हिंदी में था, वो <laughs> इसमें इंक्लूड कीजिएगा, अंदर ब्रैकेट में डाल दीजिएगा उसको, थोड़ा सा मिस्टेक हो गया मुझसे। अहनी, अहनी के बाद ब्रैकेट उसका लिख देना, लिख, एज्यूम कर लेना, अभक्त गण, अहनी का मतलब दिन में, तो दिन में कौन काम करता है उसको बोले अभक्त गण। अभक्त गण संस्कृत में नहीं है, प्लीज समझ लीजिएगा यहाँ पे, अन्वय समझ में आ रहा है। देव अहनी आपृत आर्त करना, तो वो जो दिन में है, दिन में कौन काम कर रहा है, तो ये अभक्त गण काम कर रहे हैं, उसलिए तो अभक्त गण को उसमें डाल दीजिएगा, मैं गलती कर गया। अहनी दिन में अभक्त गण आपृत आर्त करनाह, अपनी इंद्रियों को भगवान से अलग कष्टप्रद कार्यों में संलग्न करते हैं। थोड़ा समझिए इसका मतलब। आपृत का मतलब होता है व्यस्त, आर्त समझते हैं दुख, और कर्ण मतलब, कर्ण मतलब करण। देखिए क्या लिखा है, इसीलिए इसलिए मैं मैं जो मैं बोल रहा हूं उसके साथ साथ आपको सुनना पड़ेगा। मैंने कर्ण नहीं कहा, करण कहा। देख रहे हैं, आधा और रा और उसमें आधा और थोड़ा सप्लाई कर दीजिए, अंतर हो जाएगा। करण कहा जा रहा है, उपकरण, इंस्ट्रूमेंट, यानी कि सारी इंद्रियां, हाथ, पांव, आंख, नाक, कान, ये सारे करण कहा जाते हैं। आर्तकरण क्यों कह रहे हैं फिर? मतलब भागवत के हर श्लोक में आप एक बच्चे की तरह नहीं देखते इसको। मैं मैं लिटरली अपने को एक छोटे बच्चे की तरह मान रहा हूं, मैं नई नई वोकैबुलरी सीख रहा हूं। ये कभी आप ये शब्द सुने आज तक? कभी उपकरण सुने है ना, और बहुत सारे और करण सुन सकते, अंतःकरण सुने, लेकिन आर्तकरण सुने कभी? जो दुखप्रद हैं इंद्रियां वह है, ये ही संस्पर्श जा भोगा दुख यो नय एवते आद्यंतवंत कौन्तेय न तेषु रमते बुधः। Bhagavad Gita में भगवान स्पष्ट कहते हैं कि जो इंद्रियों से, इंद्रियों का विषय, इंद्रियों का संपर्क विषयों से होता है वही दुख की योनि है। तो जो जो इंद्रिय के जो हमारे करण हैं, जो इंद्रिय उपकरण, इंद्रिय यानी आँख, नाक, कान इत्यादि हैं, वह अपने विषयों से संपर्क करते हैं तो वह दुख देते हैं, तो वह दुख के कारण हैं, दुख को इकट्ठा करने के साधन है। इसलिए कह रहे हैं आर्त करना और उसमें आवृत, यानी दिन में जब इंद्रियां एक्टिव होती हैं, आंख से कुछ देख रहा है, नाक से सूंघ रहा है, कान से सुन रहा है, ये एक्टिव है ना दिन में, तो जो अभक्त गण हैं उनकी इंद्रियां आर्तकरण हैं, वह उनके लिए ढो ढोकर दुख ला रही हैं।
आपने सुना ही होगा कि भारत पाकिस्तान का मैच हुआ कोई और पाकिस्तान हार गया, तो पाकिस्तान में किसी ने किसी ने तो अपने टीवी में गोली मार दी या किसी ने अपने को ही गोली मार दी। ये सुना आपने सब न्यूज़? ऐसे अभी की नहीं बात है, पुरानी बात सुन रहा हूँ। हाँ, टीवी तोड़ना तो स्वाभाविक सी बात है। या कभी मैंने सुना कि भारतीय टीम हार के आ गई तो उन पे लोग पता नहीं सड़े गले चीज़ें फेंकते हैं वो जब एयरपोर्ट में उतरते हैं। तो अब उस मैच को देख के दुखी तो हुआ होगा, और आप लोग अगर इतना तो नहीं किए होंगे, लेकिन अगर आप देखते होंगे तो अगर हार गई भारत की टीम तो व्यक्ति बहुत दुखी होता है। आपने महसूस किया, हमने भी महसूस किया वो हृदय का ऐसे नीचे जाना, have you felt like this? क्योंकि कुछ नहीं हुआ, एक बॉल इधर से उधर गई, उधर से उधर गई, कुछ लोग इधर से उधर भागे और हम यहाँ दुखी हो रहे, हाय हाय भारत हार गया। कौन हार गया? कुछ लोग, और जो इधर से मान लीजिए जैसे बाईस फीट की रेंज है, तो यहाँ से जैसे हम लोग भी आज मैं जब कर ही रहा था तो यहाँ से गया वहाँ तक, वहाँ से गया यहाँ तक, तो हरि नाम कमाया है ना। हिलादनी माता जी घर में टहल के जब कर लेती होंगी तो उससे आप रन बनाती हैं। <laughs> उससे आप रन बनाती हैं, उसके रिकॉर्ड बनते हैं कि ग्यारह हजार रन, बाईस हजार। This is all nonsense, है ना? नॉनसेंस है कि नहीं? ये अपने से बने बना लिया कि यहाँ से वहाँ भागो, वहाँ से भागो, लेकिन कितने हजारों लोगों के मन इससे जुड़े हुए हैं। एक भक्त कह रहे हैं हार्ट अटैक में मर भी जाते हैं। हाँ, ऐसा हो जाता है, ऐसा हो जाता है, कितना टेंशन होता है। तो अब ये देखिए एक शब्द कितना अद्भुत है। दिन में जो जो वह इंद्रिय से कार्य कर रहा है वह उसको दुख ही देने वाली है। हम अपनी ही बात कर रहे हैं, हमको अब देखिए हम मजाक सबका अपने बना रहे हैं। इतना घी में आसक्त हूँ, मुझे तब पता चला जब मैं चार दिन छोड़ा उसको। आज मेरा माइंड रिवोल्ट कर रहा था, नहीं भैया खा के मर जाओ लेकिन बिना खाए नहीं मर सकते। तब हमने कहा कि मैं आज तक ये सोचता रहा कि ये जीव मुझे सुख दे रही है, how much it does not want to listen to me. फिर बोला ठीक है कुछ भी करो थोड़ा तो दो। <laughs> So it was not giving me happiness, it was giving me misery. आप कभी देखना कोई ची-, जब चीनी खाते हैं अच्छा रहता है, जब नहीं खाने को मिलता है तब देखिए कैसे रिवोल्ट करता है इंद्रियां। समझ रहे ना बात? बहुत टफ है, बहुत टफ है। आर्त क-, आपृत आर्त करना। और अद्भुत बात यह है कि जो दुख दे रहा है उसमें आपृत, उसमें व्यस्त है, यानी कि दुख इकट्ठा करने में व्यस्त। आप देख लेना कि किसी भागवत क्लास में आप दुखी नहीं हुए, कोई दुखी एटलीस्ट क्लास में दुखी नहीं होता, क्लास के बाद जरूर शुरू होता होगा। हमको बहुत अमेजिंग लग रहा है। अहनी आपृत आर्त करना, ये समझ गए सब लोग? तो दिन में जो अभक्त गण हैं वह अपनी इंद्रियों को वहीं लगाएंगे जहां से उनको दुख मिलने वाला है। अच्छा, रात में तो चैन मिलता होगा, तो कहते हैं नहीं, निशी तथा रात्र में नाना मनोरथ धिया, मनोरथ स्पष्ट समझ आ रहा है, मन के रथ इधर से जा रहा है उधर, उधर से जा रहा है इधर। दिन भर सपना देख रहे हैं कि बिजनेस बढ़ा, तो रात में भी अरे भैया शेयर का मार्केट गिर गया, <laughs> ऐसे अल्लाह करता होगा। हम लोग, हम लोग इतना टेंशन नहीं लेते हैं, लेकिन ऐसे सपने आ जाते होंगे लोग। दिया मतलब बुद्धि, उसके द्वारा स्वप्न दर्शन आदि विविध मनोरथों द्वारा उनकी बुद्धि क्षण भग्न निद्रा, क्षण क्षण में उनकी निद्रा भंग करके। अब आप कहेंगे इसका लिंक क्या है? देखिए, निद्रा भोजन है बुद्धि का। अगर निद्रा ठीक से नहीं होगी तो बुद्धि ठीक से कार्य नहीं करती। इसका आप चाहे तो एक्सपेरिमेंट कर सकते हैं, जैसे आप एग्जाम देने जाएं और अब सोई नहीं ठीक से तो काम नहीं करती। मेरा एक्सपेरिमेंट है, किया हुआ हूँ। मुझे था इस मामले में हम थोड़ा सा काइंड ऑफ पहले मतलब ब्रह्मभूत अवस्था में थे, एग्जाम में नंबर कितने हैं कोई खास फर्क नहीं पड़ता, तो जो भी पढ़ के चले। हम, हमको व्यक्ति बोले थे कि खूब सो के जाना, ठीक है, हमने गुरुजी के आगे मानी, कौन बोले तो याद नहीं आ रहा, लेकिन बोले खूब सो के जाना, ठीक है, सो के गए। हमारे सीनियर थे, उनका नाम शक्ल याद आ रही है, नाम भूल गया। पूरी रात नाइट आउट किए वो, अगले दिन उनकी बुद्धि चलना बंद, फेल हो गए, फेल ही हो गए, कुछ, कुछ याद ही आना बंद हो गया। तो ये आप देखेंगे कि नींद आती है तो बुद्धि ठीक से नहीं कार्य करती। जैसे मैंने देखा हूँ किसी किसी दिन मान लो मुझे रेस्ट नहीं मिला, मैं दिन में रेस्ट करता ही हूँ, ये बुद्धि के कार्य है, तो मैं क्लास में ठीक से फोकस नहीं कर पाता। मैं आज भी मैं लाइक साढ़े तीन बजे तक नहीं सो पाया था, तो फिर मैं थोड़ा रेस्ट किया, तब मैं ठीक से क्लास दे पा रहा हूँ। आप लोगों का अनुभव होगा कि जब एकदम नींद नहीं पूरी होती तो क्लास अच्छे से समझ में आती है ना। एक बार भूरिजन प्रभु क्लास दे रहे थे Bhagavad Gita की, उस दिन मैं बहुत थका था, उनकी क्लास अच्छी लगती तो वहाँ गया तो गया क्या सो ही गया, ऐसे करके पूरे टाइम क्लास सुन रहे हैं। बाद में प्रभु बोले I think you are very tired, <laughs> इतना ही बोले बस, looks like you are very tired. डांटे नहीं वो, लेकिन कुछ याद ही नहीं कि क्या बोले। तो ये मैं इसलिए बोल रहा हूं कि बुद्धि का निद्रा से संबंध है। अच्छा, इससे पहले हम आगे जाएं, आप लोग कोई इसे यूट्यूब पे रिकॉर्ड नहीं हो रहा है, आप, वहां पे नहीं जाए, घबराना मत। आपने कभी ऐसा अनुभव किया है कि बुद्धि में एक टेंशन है कि इसमें क्या होगा, केवल पैसे की टेंशन नहीं, जो कुछ भी क्या होगा, कैसे होगा, तो थके होने के बाद भी नींद नहीं आती। Please raise hands if it has happened to you ever. एक दो तीन, तीन है ना, चार पाँच, आपका मात ठीक है, इधर है। अरे तो छोटे छोटे बच्चे भी परेशान है, ओह वेरी नाइस, अभी तो आधी उम्र भी नहीं, तो अभी तो शुरू भी नहीं हुआ। तो काफ़ी लोग हैं, आप देख सकते हैं कि बुद्धि में अगर टेंशन है, ये कैसे करें, ये क्या होगा, ये क्या होगा, तो अब नींद क्षण क्षण में डिस्टर्ब होती, नींद आती ही नहीं ठीक से।
नींद तभी आएगी जब निश्चिंत आप शांति से सोएंगे। इसलिए कथा में आ जाया करिए, कथा से नींद आना शुरू होती है <laughs> और रात में एकदम बढ़िया से पूरी होते हैं, शांत हो गए। शोक, मोह और भय, इस पे बात याद आती है। एक भक्त से पूछा गया, नहीं भक्त से पूछा गया हाँ, कि कथा में आप क्यों सोते हैं? तो उन्होंने कहा देखो भाई, अगर कोई कांटे के बिस्तर पे सोया हो तो नींद आएगी उसको? नहीं। तो दिन भर तो व्यक्ति सब टेंशन में रहता है, तो वो कांटे के बिस्तर की तरह तो नहीं सो पाता है। और कोई मान लो गुलाब के फूल की सेज, गुलाब के फूल की सेज कहते हैं, उसे बिछा देते हो तो नींद आ ही जाएगी। तो कथा में आकर के व्यक्ति कम से कम शांति मिलती है, यहाँ सो लेते हैं। और एक्चुअली ये एक बात यही महाराज राधा गोविंद महाराज कह रहे थे कि वाकई कोई व्यक्ति बोला, उनको महाराज डांटे कि आप कथा में आते ही सो जाते हैं, कहते हैं महाराज और जगह तो टेंशन रहती, कम से कम यहाँ टेंशन से फ्री है थोड़ा, तो नींद आ जाती है। दिस इज सो मिजरेबल। क्षण क्षण भग्न, हर क्षण में उनकी निद्रा भग्न होती रहती, मतलब नींद ठीक से नहीं आती। ओके, निश्चयाना, इस कारण से उन्हें शयन नहीं करने देती। उसके बाद कहते हैं दैव हतार्थ, दैवा हतार्थ रचना, इसका तोड़ेंगे कैसे? दैव आहत अर्थ, आहत समझते हैं शब्द, आहत हो रहा है, ठेस, आहत, ठेस बचाना, मतलब जो जो वह रचना करते तथा दैव के द्वारा उनकी समस्त रचना अर्थात अर्थोद्यम प्रतिहत हो जाता है। मतलब वह कुछ अर्थ लेके प्रयास करते हैं कि हम, आ, ये अर्थ हमको प्राप्त हो जाए, हमारा परिवार सब सुख से रहे, और वो परिवार वाले ही दुख देते हैं। करते हैं कि नहीं जगत में लोग? दैव प्लस आहत प्लस अर्थ प्लस रचना, जिस अर्थ की रचना वो करते हैं, हमारा एक इंस्टीट्यूशन बनेगा, वह दैव के द्वारा, भगवान की इच्छा के द्वारा या प्रकृति के द्वारा, भौतिक प्रकृति के द्वारा वह नष्ट कर दिया जाता है। इससे हम सुखी होंगे और सभी लोग सुखी होंगे, लेकिन कोई सुखी नहीं हो पाता क्योंकि सभी लोग भगवान से विमुख चलते हैं। महाराज समझाते हैं कि कुछ चोरों ने मिल करके डकैती करी और जब बांटने की बात आई तो कहे देखो भाई ईमानदारी से बांटना, तो तुम <laughs> अब चोरों की ईमानदारी, तो महाराज क्या रहते कि भाई अब पुलिस जब उनको पकड़ेगी तो कहेगा आओ ईमानदारों तुमको हम ठीक करते हैं। सारे चोर हैं लेकिन आपस में ईमानदारी करना चाहते हैं। तो सभी लोग भगवान की प्रॉपर्टी को दबक लिए हैं, कोई स्वीकार नहीं कर रहा है कि कृष्ण भगवान हैं, ये भगवान हैं भी। तो ऐसे लोगों की सारी अर्थ रचना डिस्टर्ब होती है, एक दूसरे को ही मार करके वे खत्म हो जाते हैं।
वो एक दूसरे को निमित्त बना जाता है, तुम इसको मारो, तुम उसको मारो, लड़ लड़ के खत्म हो जाता है सारा कुछ। तो यह तो हो गए भौतिकतावादी। और ऋषि अपि, जो वर्णन आपने अब तक सुना कि ये ऋषियों के वर्णन है, ऋषियों के वर्णन ऐसे नहीं है कि वो अपनी इंद्रियों को ऐसी जगह लगाएं या दुख दे, ये तो इंद्रिय तृप्ति करने वालों के बारे में वर्णन हो रहा है। अब ऋषि अपि जैसे कह दिया तो यहां कैमुत्य लगा दिया जाएगा। कैमुत्य मतलब किम होता, गंगा जी में अगर ऊंट डूब गया तो इंसान का तो कहना ही क्या। तो कहते हैं ऋषि अपि तथा ऋषिगण भी यदि युष्मत प्रसंग विमुखा, आपके श्रवण कीर्तन रूपी प्रसंग से विरत हैं, मतलब युष्मत मतलब आपके, प्रसंग मतलब प्रकृष्ट संग, भक्तों का संग जिसमें भगवान की कथा कीर्तन होता है, उससे विमुख है। अरे क्या कीर्तन करना है, अरे क्या वो कथा सुने, ये सब बोले कि कृष्ण भगवान है, हमें सुनना, ऐसा करके भावना अगर रहती है यह, तो इस जगत में संसरंती यानी कि गमनागमन, जाना और आना लगा रहेगा, अर्थात वे बंधते जाते हैं। तो ये कैमुत मैं दिखा पा रहा हूं आप लोगों को। जब ऋषियों की ऐसा हाल है जो अपनी इंद्रियों को संयमित किए हुए हैं, लेकिन भगवान की सेवा में नहीं लग रहे हैं, श्रवण कीर्तन नहीं कर रहे हैं, या भगवान की कोई भी सेवा, कुछ तो सेवा करिए, कुछ तो भगवान के प्रति आदर बुद्धि हो। तो ऐसे लोग भी जब दोबारा जन्म लेते हैं तो उन लोगों का कहना ही क्या जो लगातार दिन में दिन में भी दुख प्राप्त कर रहे हैं और रात में भी दुख प्राप्त कर रहे हैं इंद्रिय तृप्ति के लिए। <clears throat> बहुत अच्छा श्लोक है। एग्जैक्टली मायावाद के बारे में बोला जा रहा है। अच्छा एक चीज बताइए, आप लोगों का किसी मनुष्य के प्रति कितनी आदर बुद्धि है? मैं वैष्णव के रूप में नहीं बोल रहा हूं। इस जगत में कोई भी महान लीडर है, एक सामान्य व्यक्ति है और महान हो सकता है अपने प्रभाव की दृष्टि से, कोई लीडर हो या कुछ, जैसे अब्राहम लिंकन के प्रति क्या आपकी बुद्धि है? जॉन एफ केनेडी जो मर गए, मैं जो मरे लोग हैं उनकी बात कर रहा हूँ। मैं नाम बोल रहा हूँ तो बहुत से लोग तो जानते भी नहीं होंगे उनको, <laughs> है कि नहीं? या और भी भाभा, भाभा थे ना वो, होमी भाभा, और, और भी लोगों का नाम आप मैं नाम क्या कहाँ तक रखूँ, बट पॉइंट इज दैट कि बहुत सारे they are exalted in sense, कुछ हद तक वह श्रेष्ठ है, महान है भौतिकतावादी दृष्टि से, लेकिन अब वो कहाँ है? Who, who cares a damn से कहना चाहिए। लेकिन क्या ऐसी ही बुद्धि हमारी भगवान के प्रति है? नहीं, क्योंकि आप उन्हें भगवान के रूप में स्वीकार कर रहे हो। लेकिन जैसे ही आप या किसी व्यक्ति ने कृष्ण भगवान को मनुष्य माना तो उसकी कैसी बुद्धि हो जाएगी जैसी आपकी इन scientist, in whatever Albert Einstein और एनी ऐसी किसी भी मनुष्य के प्रति है। क्योंकि आप शायद नहीं, आप लोग भगवान के भक्त हैं, भगवान को स्वीकार करते हैं, तो शायद ये समझ नहीं पा रहे हैं कि वो किस प्रकार से भगवान का अपराध करते हैं। अब तो क्लियर हो गया ना।
दो महीने में भूल, दो महीने में? दो तीन दिन में ही लोग भूल जाते हैं। हमने देखा था हमारे दादाजी की मृत्यु हुई थी तो गंगा, कानपुर में गंगा जी के तट पर जलाने लगे, जला के आया, इसका सब पूड़ी और आलू की सब्जी और अचार उचार सब खाया जा रहा है। वहीं वही उधर चिता बुझी भी नहीं है। अरे भैया बड़ी भूख लग रही है। और ऐसे देखा जाता है कि मर जब भूख के आते हैं उसके बाद बहुत भूख लगती है, पता नहीं ऐसा क्यों होता है। ऐसा मैंने सुना है कि वो प्रेत देखता रहता है कि देखो सब खा रहे हैं और मुझे कुछ नहीं दे रहे। I have no idea, this only speculation, लेकिन हमने सुना ऐसा कि उसको वैराग्य हो जाए कि देखो सब मुझको फूंक के आए, खुद खा रहे हैं और मुझे कुछ नहीं देते, अब तो मैं इनसे विमुख हो जाऊं। लेकिन ये केवल सुनी सुनाई बात है, हम शास्त्र का कोई वचन नहीं है, इसे विनोद के लिए कहते हैं। लेकिन पॉइंट बहुत सिंपल है। पॉइंट इज दैट कि जो लोग कृष्ण को, भगवान कृष्ण को मनुष्य मान रहे हैं, वह भगवान के प्रति सम्मान वैसे ही नहीं करेंगे जैसे इस जगत के बड़े बड़े मनुष्यों के प्रति लोग सम्मान करते नहीं हैं, और उससे कुछ फर्क भी नहीं पड़ता। मान लीजिए आप में से कुछ लोग एल्बर्ट आइंस्टीन को नहीं जानते, हाइजेनबर्ग को, हाइजेनबर्ग को कितने लोग जानते हैं यहाँ उपस्थित भक्तों में? कल्याण प्रभु जानते हैं, और मुकुंद सेवनी, सुमेध प्रभु, शशिकांत प्रभु आप भी जानते हैं। ओ या मैं भी आप केमिस्ट्री में एक्सपर्ट होंगे, ओके ओके। और जो बाकी लोग, शैली शुक्ला माता जी, आप क्या साइंस पढ़ी हुई हैं? You also know, oh this very surprising. अच्छा, आप लोगों का जीवन धन्य हो गया, आप हाइजेनबर्ग को जानते हैं। <laughs> अब समझ में आ गया, इतनी मेहनत हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को जानने में लगाते, उससे तो अच्छा भगवान के सर्टेन प्रिंसिपल को जान लेते कि जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेत्ति तत्त्वतः त्यक्त्वा देहम पुनर्जन्म नैति मामित अर्जुन। जो भगवान के जन्म कर्म की दिव्यता को जानता है वो सर्टेन है कि दोबारा जन्म नहीं लेगा, लेकिन जो हाइजेनबर्ग के अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल को समझ गया और कहे कि भाई मैं बहुत बड़ा विज्ञान वैज्ञानिक हूं, उसका कोई भरोसा नहीं है कि वह, वह निश्चित जन्म लेगा। और तो जिसने पढ़ लिया उसका पश्चाताप यही है कि आप Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, तो बाकी ठीक है माफ कर दो उसको, कोई बात नहीं। <laughs> प्रायश्चित कहे जब क्यों कर रहे भैया हमने बड़े पाप किए। <laughs> क्या पाप किए? <laughs> हमने आईआईटी में जाकर के हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल पढ़ लिया हमने। <laughs> इससे पहले मैं आपको एक बहुत मजेदार कहानी सुनाता हूँ। आज हम आराम से पढ़ाएंगे, चाहे कल तो अब तो हो ही समझ गया, कल ही जाएगा श्लोक। एक साइंटिस्ट था, बड़ी बड़ी इंटरेस्टिंग कथा है। तो एक साइंटिस्ट नाव में जा रहा था और मछुआरा भी था वहां पे। तो वो बोला कि तुम फिजिक्स पढ़े हो? कहता सरकार फिजिक्स क्या होता है? <laughs> तो कह रहे यार तुम्हारा ट्वेंटी फाइव परसेंट जीवन बर्बाद, तुम फिजिक्स नहीं पढ़े। तो फिर आगे वो पढ़ा तो कहते हैं अच्छा मैथमेटिक्स तो पढ़े होगे?
सरकार, हम मैथमेटिक्स नहीं चाहते, तुम्हारा यार पचास परसेंट जीवन तुम्हारा व्यर्थ हो गया। तो फिर वो थोड़ा आगे बढ़े, अच्छा केमिस्ट्री कौन सा सब्जेक्ट रह गया, केमिस्ट्री, केमिस्ट्री तो यार पढ़ ले होगे, सब आदमी पढ़ते हैं, कहते नहीं सरकार हम केमिस्ट्री भी नहीं जानते। तो कह रहा है यार तुम्हारा सेवेंटी फाइव परसेंट जीवन समाप्त हो गया। तो अब कुछ बादल गहरे हो गए, कुछ चक्रवात सा आने लगा, तो अब नाव हिलने लगी इधर से उधर। <laughs> तो वो पूछता है नाविक, सरकार आपको तैरना आता है? <laughs> तो कहता तैरना तो नहीं आता। कहता है आपका हंड्रेड परसेंट जीवन समाप्त, ये नाव डूबने वाली है और आप मरेंगे। समझ में आ गया ना? तो लोग इस जगत में बहुत सारा ज्ञान इकट्ठा करते हैं, लेकिन पूछो भगवान कौन है, तो ना। एक पता नहीं, आज कोई किसी आध्यात्मिक व्यक्ति से बात कर रहे थे, कभी यूट्यूब में ऐसे वीडियो आ ही जाते हैं, तो वो बोले मैं कम्युनिस्ट, मैं अपने आप को कम्युनिस्ट मानता हूँ, मैं ये नहीं मानता कि ईश्वर है। अन्य उससे कौन झगड़ा करे, बेवकूफ़ है वो। लेकिन हम कह रहे हो दोनों जगह तो तुम मान ही रहे हो ना, तुम जानते तो नहीं हो कि ईश्वर नहीं है, इतने बेवकूफ़ हो जगत में देख रहे हो, इतना सारा नियमन चल रहा है, तो कोई ना कोई कंट्रोलर तो है ना। लेकिन मानने ही की तो बात है। तुम ये ऐसा कहते हो कि हम श्रद्धा रख रहे हो, तो तुम श्रद्धा नहीं रख रहे हो कि कम्युनिज्म ठीक है, मान ही तो रहे हो ना तुम। बात तो जानने की तो है नहीं कि कम्युनिज्म ठीक है कि नहीं, मानने की बात है ना। लेकिन the point is that, point is very simple, ऐसा कर रहे हैं और वो ये नहीं सोच रहे हैं कि बहुत जल्द, वो नहीं समझ पा रहे हैं कि बहुत जल्दी उनको मृत्यु को प्राप्त होना होगा और फिर जन्म होगा। एक व्यक्ति के रिश्तेदार हैं, उनकी दादी शरीर छोड़ रही थी, तो उनके पिताजी को मैं कह रहा था आप उनकी मृत्यु के बारे में चिंता कर रहे हो और मैं उनके जन्म के बारे में चिंता कर रहा हूँ। I hope this very clear. मृत्यु की टेंशन नहीं है, टेंशन इस बात की है कि दोबारा जन्म हो जाएगा। और वो भक्ति कर रही थी, हमने कहा फिर भी आप हो सके तो Vrindavana ले आइए अगर उनका शरीर छोड़ने के समय। He also accepting, but point is very simple. ने what is it, जन्म कर्म च मे दिव्यम एवं यो वेत्ति तत्त्वतः त्यक्त्वा देहम। तो देह त्यागने को प्रॉब्लम बताया भगवान ने? नहीं, त्यक्ता देहम पुनर्जन्म नए इति न इति, दोबारा जन्म नहीं लेगा तो वो दोबारा जन्म लेना प्रॉब्लम है, वह समझना चाहिए। और वो तभी होगा जब हम कृष्ण के शरणागत होंगे। अहन-, अहन्या प्रतार्थ करना निशि निश्चयाना, अहनी दिन में आपृत आर्त करना, वह अब दुख देने वाले इंद्रियों के कार्यों में अपने को व्यस्त रखते हैं। ये लाना है, वो लाना है, ये करना है, वो करना है, इसी टेंशन में लगे रहते हैं। और रात में भी चैन नहीं पड़ता, निशिनिह शयाना।
हाँ, मैं एक और बात अपने जीवन से बताता हूँ। मैं एक बार कानपुर से मथुरा आ रहा था, आ रहा था, यस आ रहा था। तो एक व्यक्ति आया और सामने बैठा, वो बहुत दबंग सा था, मतलब कुछ गन वन लेके चल रहे थे साथ में लोग उसके। तो मैं ऐसे देख रहा था उसको, तो बिल्कुल ऐसे लोग बड़ा सा दबंग दबंग ही दिखाते कि बहुत हीरो है, ये है वो फ्रेंड। तो फिर मैं, हाँ बॉडीगार्ड भी थे, तो मैं चुपचाप से बात कर रहा, थोड़ी बात करने लगा भगवान के बारे में। फिर मैं देखा कि वो गोली निकाल रहे हैं, गोली मतलब बंदूक की गोली नहीं, नींद की गोली। तो मैंने कहा आप इतने समर्थ हैं तो नींद पे नींद नहीं आती आपको, इतने समर्थ हैं आप, इतने शक्तिशाली हैं। हमने कहा ऐसा करिए, एक इस गोली, इस गोली को दो मिनट बाद खाना, जप करो हमारे संग। थोड़ी देर उसने जप किया तो उसको नींद आना चालू हो गया। हमने कहा तो फालतू पैसा बर्बाद कर रहे हैं। I was, I was just damn surprised कि कुछ नहीं था, जब जैसे उसने कुछ माला, माला भी नहीं था उसके बाद, ऐसे जप करना शुरू किया, नींद आना चालू हो गई उसको। हमने कहा फालतू पैसा खराब कर रहे हो, यानी इतना खूब पैसा है, सब कुछ है, लेकिन व्यक्ति नींद नहीं प्राप्त कर रहा है, क्योंकि जिस तरह से वो धन कमाने में लगा हुआ है उसको केवल टेंशन लगी हुई है। एक बात यहाँ पे मैं बोल दे रहा हूँ, जो कल आया था शायद आप लोग शायद नहीं ध्यान दिए होंगे कि भाई कोई गृहस्थ है, वह भी तो धन कमाता है, लेकिन वो उसका एटीट्यूड क्या है, ये पत्नी, ये बच्चे, जो कोई भी हैं, ये भी कृष्ण के सेवक हैं और मेरा दायित्व है कि इनको भी एक प्रोटेक्शन हम दें भौतिक रूप से भी, ताकि यह भक्ति कर सके। भाई भोजन की व्यवस्था ठीक से नहीं होगी, सर पे छत नहीं होगी, या बीमारी के लिए कोई दवा नहीं होगी, तो व्यक्ति भक्ति करने में तो अपने को असमर्थ मानेगा, है कि नहीं? तो वहाँ वो सारी चीज़ों का संबंध भगवान से देखा जा रहा है। ये तो सबको मैनेज करना पड़ता है, मंदिर में भी मैनेजमेंट होता है, फाइनेंस का सब कुछ होता है, लेकिन भगवत संबंध में होता है। लेकिन लगातार इंद्रियों को बस अब ऐसे कार्यों में लगाए रखना जो केवल दुख देने वाले हैं, तो यह व्यक्ति को रात में भी ठीक से नहीं सोने देगा। तो यानी कि दिन और रात केवल दुख का, क्या कहते हैं, दुख का बैंक बैलेंस बढ़ा रहा है, बढ़ाया जा रहा है। अब आप लोग एक चीज बताइए, क्या यह सब सुनकर इस जगत से विरक्ति नहीं होती? आप लोग, मैं बता रहा हूँ बहुत अमेजिंग है कि मैं जब भक्तों से बात करता हूँ, उनका फीडबैक मिलता है, तो वह आ, मुझे लगता है कि वो समझ नहीं पा रहे हैं। एक भक्त है, उनको नौ, मतलब नौकरी करने की जरूरत भी नहीं है और नौकरी करना उनको अच्छा नहीं लग रहा है। तो अब उनकी अंडरस्टैंडिंग यह है कि प्रभु जी इस जगत में राग और द्वेष होता है, तो यानी कि इस, इस, इस नौकरी से मुझे द्वेष हो रहा है, द्वेष हो रहा है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं कोई आसक्ति भी है। हमने कहा रॉन्ग, ये द्वेष नहीं है, ये वैराग्य है। वैराग्य मतलब आप you are not interested in doing this things, hate नहीं करना है। बहुत सूक्ष्म है दोनों में अंतर। भक्त लोग इस जगत से द्वेष नहीं कर रहे हैं, डिसइंटरेस्टेड हो जाते हैं। आप बताइए इस पहली लाइन को सुन करके कौन व्यक्ति होगा जो कहेगा कि मैं भौतिकतावाद में पढ़ करके बहुत सुखी हो जाऊंगा? पढ़ा भी हुआ हो तो व्यक्ति सुन करके विचार तो करेगा, भाई ये तो जगह स्थान अच्छा नहीं है।
है ना? और अगर वाकई बुद्धिमान है तो अपने जीवन को ऐसे गड्ढे में नहीं जाने देगा जहां वो इस प्रकार से दिन में भी दुख पाए और रात में भी सो ना पाए। बड़ी इंटरेस्टिंग बात आप देखिए श्लोक की, दिन में मान लो दुख पाए तो कम से कम रात में तो नींद आए। क्या कविता हो रही है। दिन में तो दुख पाए तो कम से कम रात में तो नींद आए, लेकिन दिन में भी दुख पाए और रात में न सोने पाए <laughs> तो फिर तो, तो यानी 24 घंटे मिजरी ना होगा ना अनुभव की रात में। अब अच्छा, यहाँ किसी को मंगल आरती में उठने में कोई दिक्कत तो नहीं हो रही ना कि क्षण क्षण में उठ रहे हैं आप, अरे दो बज गया, अरे नहीं, आप देख रहे होंगे कि साढ़े तीन का या तीन का अलार्म लगा के सोचते हो कि हो सकता है कि क्रॉस कर जाए आदमी, यानी कि नींद अच्छी से आ रही। क्यों ऐसा है आप इसको नींद अच्छी ना आ रही हो भागवत सुनने के बाद भी? <laughs> बताइए। अरे, अरे कोई हैंड ही नहीं रेस कर रहा है। एनीवन? ललिता माता जी, आपको भागवत सुनने के बाद नींद गायब हो रही है? मुकुंद से भी नहीं, I am surprise. नहीं, कोई शरीर की प्रॉब्लम हो तो एक अलग बात है। और उसका कारण क्या है? नाना मनोरथ धिया क्षणभग्न निद्रा। भाई साहब ये जबरदस्त चीज है, ये श्लोक बहुत टेस्टी है, बहुत टेस्टी है। विभिन्न मनोरथों से इतना धन आया है, मैं श्लोक भूल रहा हूं गीता का, इदम प्राप्त मनोरथम, ऐसे कर कुछ है कि इतना मेरा हो गया, इतना धन मेरे को मिल गया है, मेरी प्लानिंग से इतना और ये बढ़ जाएगा। जब भी, जिस दिन भी ये प्लानिंग आई ना, उस दिन से टेंशन शुरू। जबकि वो हमारे भाग्य के हिसाब से है, पिछले जन्म में हम जो जन दान, दान किए थे वही घूम घूम के आ रहा है। ये जो प्लानिंग है ना कि इतना मिल गया, उसके बाद आगे इतना हो जाएगा, उसके बाद ऐसे हो जाएगा, उसके बाद और सब। इस मनोरथ पे हम एक बहुत सुंदर कथा बताएंगे, बहुत बहुत अच्छा श्लोक है ये। एक आदमी था, वो बेचारा गरीब था, तो वह, अ, लकड़ी या कुछ बेचता था। तो वह लकड़ी गया, उसने को लकड़ी बेच के, मतलब गरीबी आदमी था, तो ला करके कुछ वह क्या लाया था, दूध, हाँ, हांडी ऐसे कुछ लेके आया। तो फिर सोचा कि ये हांडी मैं ले आया हूँ, उसके बाद इस हांडी को मैं बेचूंगा, हांडिया हांडियाओं को कुछ बेचूंगा, ये लाकर बेचूंगा, फिर इससे मुझे और धन मिलेगा। जब और धन मिलेगा तो अकेले कैसे रहूँगा, तो फिर पत्नी को स्वीकार करूँगा, पत्नी स्वीकार करूँगा, अच्छा जब पत्नी स्वीकार करूँगा फिर पत्नी हो जाएगी, फिर बच्चे भी होंगे, और बच्चे भी होंगे तो ऐसा सब सो-, स्वप्न देख रहा है इस प्रकार से, और बच्चे भी होंगे। और अगर वह बच्चा नहीं सुना मेरी बात तो वो लात चलाया जोर से, <laughs> ऐसी लात मारूंगा, और वो देखा उठ करके हंडिया फूट गई सारी। <laughs> आप समझ गए। तो इस प्रकार के लोग मनोरथ करते रहते हैं, ये हो जाएगा, मैं ऐसे कर लूंगा, मैं वैसे कर लूंगा। मैं विनोद में जरूर बोल रहा हूँ, लेकिन बहुत से लोग का स्मरण, एक्चुअली कुछ लोगों का स्मरण जो कर रहा हूँ, कांस्टेंट टेंशन में रहते हैं, कांस्टेंट टेंशन में रहते हैं।
इदमद्य मया लब्धम इमं प्राप्स्ये मनोरथम। यस इदमस्त इदमस्तदि इदमस्ति अदमपि में भविष्यति पुनर्धनम। 16.13 ये है आसुरी बुद्धि, ये बातें हैं। हाँ, अगर अच्छा ये बताइए, अगर आपके मन में संकल्प आ रहा है आज मैं तीन नौ दस को सुन रहा हूँ भागवत, कल मैं तीन नौ दस के दूसरे दिन को सुनूंगा, परसों मैं तीन नौ ग्यारह सुनूंगा, उसके बाद एक दिन मैं सुन रहा हूँगा नाम संकीर्तनम यस्या, या वह दशम स्कंद की मैं टीकाओं को पढ़ूंगा। अब आपका पता नहीं मनोरथ है कि नहीं, हमारा तो रहता है कि हम ये पढ़ेंगे उस दिन वो टीकाएं आएंगी। तो क्या कभी मन में जलन आती है? कभी नहीं आएगी। भगवान के लिए जो मनोरथ किए जाते हैं वो, वो मनोरथ करना ही बहुत बड़ी बात है। जैसे कि अक्रूर जी जब आ रहे थे मथुरा से भगवान को मिलने के लिए, लाने के लिए, तो अनेक अनेक मनोरथ करने हैं और उस मनोरथ में आनंद है। मैं कृष्ण के पास जाऊंगा, कृष्ण मुझे चाचा कहेंगे, मुझे आलिंगन कराएंगे, करेंगे, और कृष्ण ने वो सारे मनोरथ पूर्ण किए। तो ऐसे मनोरथ करने चाहिए कि मुझे नाम में रुचि मिल गई है, मुझे भागवत में रुचि मिल गई है। Dreams can never be made captive. आपके इसे है ना, मैं वैकुंठ पहुंच गया हूं, कभी सोचिए, आप देखें अपने को विजुलाइज किए गोलोक पहुंच गए, you should do. और ऐसे, ऐसी इच्छाएं कृष्ण नोट करते हैं और आपको प्रसन्नता होती है। कभी भी अगर आप सोचेंगे कि मुझे नाम में रुचि प्राप्त हुई है या हो जाए तो आपको अच्छा लगेगा, उससे नींद डिस्टर्ब नहीं होती है। दैवार्थ, दैवाहतार्थ रचना, यानी कि दैव के द्वारा उनकी रचना, अर्थ रचना कि भाई ये प्राप्त हो जाएगा, वो प्राप्त हो जाएगा, वह सब नष्ट कर दिए जाते हैं। तो ये तो हो गए भौतिकतावादी लोग। ऋषियों अपि, ऋषि होते हुए भी, अगर कोई ऋषि है, इंद्रिय तृप्ति नहीं कर रहा है, वह भी देव हे कृष्ण आपसे युष्मत प्रसंग विमुख, आपकी कथा से विमुख रहता है, तो यह संसरंती, मतलब ऐसे लोग तो इस जगत में, दुखमय जगत में आते ही रहते हैं, जो लोग आपसे विमुख हैं और ऋषि भी हैं। हमें उस सच्चिदानंद की प्राप्ति करनी, किसकी? वही कौन? वही। ये आंखों से देखा गया है। ये इलाहाबाद में कुंभ मेला हुआ था और एक सन्यासी खड़े थे और सब माता जी लोग, माता जी हर प्रकार के लोग थे, बड़ा अच्छा टेंट लगा रखा था और हल्ला किया जा रहा है हमें उससे सच्चिदानंद की प्राप्ति करनी। तो लोग टेंट से बाहर निकल के आएंगे तो पूछेंगे ना किसकी और कैसे। देखिए कृष्ण भावना में बड़ा क्लियर है, गोलोक पहुंचना है, एड्रेस पता चल गया। जैसे यहाँ से किसी को पोस्ट करते हैं सबसे पहले टाइप एड्रेस करते हैं, उसमें नंबर, सॉरी एड्रेस लिखते हैं और उसमें नंबर लिखते हैं, नाम लिखते हैं। तो हम लोग को सब कुछ पता है किसके पास जा रहा है हमारा लेटर, भगवान श्री कृष्ण राधा रानी के पास। और नंबर क्या है? Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इसमें कोई भी नंबर, कोई भी अक्षर, कोई सिलेबल छोड़ना मत।
<laughs> नहीं तो मान लीजिए नहीं मिला तो अरे भगवान से कांटेक्ट तो कर ले। Make sense things are very very simple and clear. लेकिन जब भगवान को ही गायब करेंगे तो फिर भगवान का धाम तो नहीं मिल सकता ना। बहुत अच्छा श्लोक है, समय तो पूरा ही हो गया। देखता हूँ श्रीधर स्वामी की टीका तो पढ़ ही लेता हूँ। <clears throat> यद्यपि यहाँ समय लगाया, श्रीधर स्वामी की टीका तो समझ में आ जाएगी। यदि कहें कि अज्ञानी जीव तो संसार चक्र में पड़कर कष्ट भोगते हैं, किंतु जो विवेकी जीव हैं वे तो मुक्त हैं ही, वह तो भोग नहीं करेंगे। उन लोगों को भक्ति करने की कौन सी आवश्यकता है? इस पर ब्रह्मा जी कहते हैं कि जो ऋषिजन भी आपकी कथा के श्रवण तथा कीर्तन आदि से परांगमुख रहते हैं, मतलब विमुख रहते हैं, उसमें इंटरेस्टेड नहीं रहते हैं, वे भी संसार चक्र में फंसते रहते हैं। दिन में अनेक प्रकार के व्यापारों को करते रहने के कारण वे विक्षिप्त चित्त रहते हैं। अब इन्होंने कैसे लिया है कि वह ऋषि हैं, इंद्रिय तृप्ति नहीं कर रहे हैं, लेकिन जिन कार्यों को कर रहे हैं उससे सुख नहीं मिल रहा है। अब इसको इस एंगल से देख पा रहे हैं श्लोक को। ऋषि हैं, खूब तपस्या कर रहे हैं, लेकिन उनको दुख ही मिल रहा है। अब गर्मी हो गई और गर्मी में सब तरफ जो है वो मतलब धुआं और धुआं नहीं सॉरी अग्नि जला के बैठे हुए हैं, तो दुख मिल रहा है कि नहीं? या बारिश है तो बारिश में भीग रहे हैं, तो उस दृष्टि से भी देखें तो केवल कष्ट प्राप्त कर रहे हैं। और ये करना है, ये ये यहाँ आयोजन करना है, वो आयोजन करना है। ऋषि हैं बहुत बड़े, लेकिन भगवान से विमुख, कथा में नहीं आएंगे। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये भागवत का ही प्रसंग है, शौनक आदि ऋषि ने क्या कहा था, याद है आपको? कि धूम्र <laughs> इस यज्ञ को कर रहे हैं, इससे हमारे केवल मुंह काले हुए। बड़ा खराब शब्द है ना ये, खराब मुंह काले, मतलब doing something which which makes a person shameful. अपायदि गोविंद पाद पद्मासवम मधु, लेकिन हे शुकदेव गोस्वामी आप आ गए हो, आप हमें कृष्ण के चरण कमलों से निकलने वाले आसव, आसव समझते हैं जैसे अर्क, अर्क उस अमृत रूपी अर्क का साधन करा रहे, मतलब हम लोग अब इसमें बिल्कुल भी इंटरेस्टेड नहीं है। ये श्लोक में जो बोला गया है, मैं भूल रहा हूँ कहाँ प्रथम स्कंद में बोले क्या श्लोक है पूरा याद नहीं आ रहा, लेकिन वहां पे सुखदेव गोस्वामी का आशय ये था कि आप अपना यज्ञ तो पूरा कर लीजिए, फिर कथा कहते कहते ना ना ना, इस यज्ञ को करके केवल चेहरा काला हुआ है और इससे फल की भी कोई निश्चितता नहीं है, लेकिन आप, आप तो इतनी सुंदर कथा करा रहे हो, कथा ही फल है, कथा से क्या मिलेगा वो मतलब नहीं है, कथा ही फल है। जैसे अमृत, अमृत पीने के बाद आप ये नहीं सोचते कि अमृत से क्या मिलेगा, अमृत ही फल है। तो वही कहते हैं कि ये कथा ही आसव है, ये आसव है, अमृत है, ये हमें पिला रहे हैं, तो हम तो बड़े प्रसन्न हो रहे हैं, हमें ये कथा ही सुनाई, हमें यज्ञ नहीं करना है। उन लोगों को रात्रि में विषयों का सुख बिल्कुल नहीं प्राप्त होता, मतलब सो भी नहीं पाते। जो आदमी सो ही ना पाए तो वो क्या सुख मिलेगा उसको? दिन में परेशान और रात में परेशान।
वे रात्रि में अचेत सोए रहते हैं और स्वप्न देखने के कारण उनकी नींद बार बार खुलती रहती है। मतलब सो जाते हैं लेकिन फिर कोई सपना आता है कि बिजनेस डूब गया या कुछ हो गया तो फिर नींद उनकी खुल जाती है। दैववशात उनके सारे प्रयास विहित भी होते रहते हैं। मतलब जो जो अपनी समस्या, जो अपने इनके प्रयास हैं कि भाई ऐसा करके हम सुखी हो जाएंगे, वह पूर्ण भी नहीं होते। क्या ऐसा कोई एग्जाम्पल है क्या? अरे एग्जाम्पल तो असुरों का ही है। अमृत मंथन हुआ, दोनों पार्टियों ने मेहनत करी, लेकिन असुरों को एक बूंद भी नहीं मिला एक्सेप्ट राहु एंड केतु। राहु केतु धोखे से लिए थे, भगवान अलाउ किए थे ऐसा करने के लिए ताकि अमृत के प्रभाव को दिखाया जा सके, अन्यथा भगवान को पता था कि राहु केतु बैठे हैं। ये सब कथा आप आगे सुन लेंगे, सुन लेंगे। बाकी किसी को कुछ नहीं मिला, दोनों तरफ बराबर प्रयास, लेकिन देवताओं को भगवान खूब अमृत पिलाए और असुरों को बिल्कुल नहीं दिए। ये कथा आप जानते हैं, मैं तो पूरा रेफरेंस नहीं समझा सकता, लेकिन पॉइंट क्या था? भगवान से विद्रोह था असुरों का और भक्त लोग भगवान की शरण में थे। एक ही प्रयास है, बहुत बड़ी शिक्षा है, बहुत बड़ी शिक्षा है। दिन में हम पढ़ लिए थे, हाँ, वे तो होते रहते हैं, तो उनको खूब प्रयास किया, उनका सारा प्रयास विफल हो गया। सार अर्थ दर्शनी को हम कल पढ़ेंगे, यहाँ रुकते हैं। तो आप लोगों को कुछ तो इस श्लोक में प्रवेश मिल गया है, बाकी हम लोग कल सुनने का प्रयास करेंगे। कोई प्रश्न तो मेरे ख्याल से है नहीं, सो स्टॉप here. हाँ, माइक में पूछिए कुछ। तो चलिए मैं, हाँ पहुंचा जाएगा। ऋषि, अब आप तो अच्छा, ऋषि कौन से ऋषि, ऋषि कौन से श्लोक के अंदर नहीं आ रहे? हाँ, नाइन पॉइंट थर्टी, देखिए क्या तरीका है श्लोक पूछने का। अच्छा, तो नाइन पॉइंट ट्वेंटी नाइन में देख लेना। <laughs> ये कोई तरीका है प्रश्न पूछने का? ये तरीका, ये तरीका है प्रश्न करने का। टू पॉइंट फाइव में देखना कि नाइन पॉइंट थर्टी में क्या लिखा हुआ है, ये कोई तरीका <laughs> इस तरह से कोई समझ में आया किसी को? तो इनका कहने का मतलब है कि क्या ये ऋषिगण उस श्लोक के अनुसार आते हैं कि अपि चेत सुदुराचारो, बताओ ये प्रश्न आप सोच के कर भी रहे हो कि नहीं कर रहे हो? आप बिल्कुल प्रश्न सोच के नहीं कर रहे हो, ऐसे ही बस मार दे रहे हो। श्लोक जरा बताइए, नाइन पॉइंट थर्टी बताइए। अपि चेत सुदुराचारो भजते माम अनन्य भाग साधुरेव समन्तव्य सम्यक व्यवस्थित सह। ये इस, इस मंड, इस कक्षा में यह प्रश्न आप कर रहे हो, ये बिल्कुल बना के प्रश्न कर रहे हैं। अब ये श्लोक में क्या वर्णन हो रहा है? जो भगवान से विमुख हैं वह परेशान होते हैं। और ये नाइन पॉइंट थर्टी में क्या उस व्यक्ति का वर्णन है जो भगवान से विमुख है? कदाचित से कोई मतलब नहीं है, वो लगा है भगवान की सेवा में, और उसको भगवान कह रहे हैं साधु एरे व समन्तव्य, जो साधु ही है वो, वो, वह दुख पाएगा। तो देखिए आप प्रश्न कर रहे हैं ठीक है, लेकिन आप प्रश्न विचार करके नहीं किए, विचार करके किए बताइए।
नहीं, ठीक है, मैं आपको डांट नहीं रहा हूँ, लेकिन आप विचार कीजिए, उस श्लोक को थोड़ा समझिए कि वह भगवान, देखिए समझने का, दिस इज वेरी अमेजिंग, हम सभी लोग इसी में हैं, ये आप समझने का प्रयास कीजिए। कुछ ना कुछ दुराचार है, लेकिन भगवान ठाकुर जी की ऐसी कृपा है कि भक्ति रोज ही करनी है, भक्ति रोज ही करनी है। आप लोग प्लीज अपने भाग्य को समझिए। अरे आपको भी डांट ही रहा हूँ वैसे तो, है ना, गुस्सा हो रहा हूँ, लेकिन अपने भाग्य को समझने का प्रयास कीजिए। कृष्ण ठाकुर जी की भाग, स्पेशली भागवत की ऐसी कृपा है कि कल के लिए कोई ऑप्शन नहीं है। आप देख रहे हैं आज की, आज के, मैं नाम नहीं रख रहा हूँ कि क्या है दिन, आज के दिन से कोई फर्क नहीं पड़ता। Every day is Krishna day, sun Krishna day, Krishna day, Madhav day, Sankarshan day, Sankarshan day, whatever day, Govind day, every day is Krishna day. There is no other day, and it doesn't excite us also which day it is, except it is tomorrow is Ekadashi. कल एकादशी है, वो एक अलग बात है, एकादशी है, जन्माष्टमी है, वो एक्साइटिंग है, लेकिन बाकी कौन सा डे लोग सेलिब्रेट कर रहे हैं और उनसे पूछो कि इस सेलिब्रेशन से उनको मिल क्या रहा है। ऐसा कोई सोच रहा है भारत में, कोई सोच रहा है इस तरह से कि इस प्रकार के आज डे है, इससे हमें क्या मिला या हमें क्या मिल जाएगा? तो ये सब भागवत का आशीर्वाद है कि भक्त को भगवान में निष्ठ कर रहे हैं। तो ऐसे भक्तों में कुछ गलती हो भी जाए तो वो सर्कमस्टेंशियल है, भगवान सब उसको नष्ट करते हैं। तो वह लोग तो स्वाभाविक सी बात है इसमें नहीं आ रहे। क्या प्रभुपाद की books except Bhagavad Gita and Bhagavatam तबीयत खराब हो पढ़ सकते हैं? अगर तबीयत खराब हो तो पुस्तक पढ़ सकते हैं। अरे तबीयत खराब है तभी तो पढ़ रहे हैं। आप लोग किसकी तबीयत ठीक है? कौन स्वस्थ है इधर? सब तो हॉस्पिटल में है ना, इस्कॉन तो हॉस्पिटल है ना। तो अस्पताल में तो कौन सा दिन है जब दवा ना खानी हो? सब लोग तो मौत से बचने की दवा खा रहे हैं ना, सभी को जान ले बीमारी है ना विद्या की। पता नहीं, हमको समझ नहीं आया प्रश्न आपका। भागवत पढ़ने में कोई सूतक नहीं लगता, किसी भी प्रकार का जन्म लेने का, मरने का। कोई शांत हो जाए तो आप शांत मत होना। Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। क्योंकि किसी के शांत होने के बाद भी लोग शांत नहीं होते हैं। अरे भैया वो क्या, वो स्टॉक्स का क्या मार्केट है, सब बोलते रहते हैं, बस खाली बंद करो तो केवल Hare Krishna बंद करो। क्या ये बेवकूफ़ी है? और बीच में आप मर गए तब अरे भैया वो वो पंद्रह, जब उनकी तेरहवीं पूरी हो जाएगी उसके बाद हम, हम, हम Hare Krishna बोल सकते हैं, ऐसा बोलेंगे आप? मेरी बात समझे? मान लो मेरे पिताजी की मृत्यु हो गई, अब उनकी तेरहवीं हुई नहीं और मेरी मृत्यु का समय आ गया तब, और ये हुआ है हमारे लखनऊ वाले घर, लखनऊ वाले जिस घर में मैं रहता था तो उसके सामने पिताजी मरे 91 साल की उम्र में, और जैसे उनको देह संस्कार करके आए 55 साल का लड़का मर गया, हुआ है सामने सामने। तो बताइए वो लड़का कहता अरे हमारे पिताजी तो मरे थे, तो हम कैसे भैया अब नाम जप करें, तो मरो जा करके। तो एक व्यक्ति थे, वो अपने सास ससुर का एक्सीडेंट हुआ देखने जा रहे थे, लो रास्ते में उन्हीं का एक्सीडेंट हो गया। तब तो अपना ठिकाना है कि हम शांत हो जाएं? नहीं, भगवान कह रहे हैं चुप मत बैठ, बोल सततम कीर्तयन्तु माम कीर्तनीय सदा हरि, Hare Krishna Hare Krishna कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे राम हरे राम राम। वहां पर नींद आ रही तो खाई ते सुई ते, अरे खा भूख लग रही तो खाई ते सुई ते यथा तथा नाम लो। भाइयों बहनों माता जी, चाहे चल के चाहे बैठ के बोलिए Hare Krishna Hare Krishna कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। तो पूछे क्यों करते हो? आज हमारी इंडिपेंडेंस डे है इसलिए हम सेलिब्रेशन कर रहे हैं। <laughs> Is it not? जो कथमपि सकृदातम मुक्तिदम प्राणिनाम यत, समझ गए ना बात? तो कह रहे हैं अशुद्ध अवस्था में कर सकते हो, हम तो अशुद्ध अवस्था में ही करते, उठते साथ नाम जप करने लगते हैं, Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna Hare Krishna. महाप्रभु जा रहे, भगवान है लेकिन लीला में कर रहे हैं कि वो वॉशरूम जाते, वहाँ वॉशरूम नहीं था, वो वॉश ग्राउंड कह लीजिए जो भी था, उस ओपन में जाते थे। तो कोई वो उनका जीभ लगातार नाम बोलती, तो कोई व्यक्ति बोला, वो अपनी जीभ को पकड़े हुए थे, तो उनकी जीभ बोल रही थी लगातार। तो कोई व्यक्ति बोला, अरे गोपाल नाम का लड़का बोला, ये क्या करते हो? कह रहे हैं कि मैं अभी लेटरिन जा रहा हूँ और पता नहीं मेरी जीभ लगातार बोलती ही रहती, ऐसे अपवित्र स्थान में मैं नाम बोलूंगा तो अच्छा नहीं है। तो कहते हैं अच्छा वहां मृत्यु आ गई तो? तो महाप्रभु ने कहा तुम, तुम बच्चा नहीं हो, तुम मेरे गुरु हो, तो आज से तुम्हारा नाम होगा गोपाल गुरु। तो वो अपना हाथ हटा दिए और नाम बोलने लगे। तो फिर प्रश्न आएगा तो क्या महाराज कहते हैं अब हर समय अगर कर रहा है तो बाथरूम में करे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन अब हर जगह नहीं हो रहा और बाथरूम में ही चालू है तो वह भी मतलब ऐसा नहीं कह सकते कि ठीक है गलत है, ऐसा नहीं कहा जा रहा। ऑब्वियसली हम माला को नहीं ले सकते। अब माला को भी लेके गए हैं, कौन लेके गया है? भक्ति तीर्थ महाराज। वो रशिया में प्रचार करते थे और आप जानते हैं रशियन का कलर अफ्रीकन से बिल्कुल अलग होगा ना, इजीली डिस्टिंग्विशेबल, कुछ कलर मैच नहीं कर सकते ना, ऐसे नहीं कि मिल जाए ऐसे करके कुछ भी नहीं लगेगा। तो पता है वो ट्रेन में कहाँ जब करते थे? टॉयलेट में जाके लोग आश्चर्यचकित हो जाते थे, ये डोर दो घंटे से क्यों नहीं खुल रहा है। भक्ति तीर्थ महाराज का हम एग्जाम्पल आप ले रहे हैं। ऐसे ऐसे लोगों ने जब किया है। और आप अगर नहीं आपके पास समय हो तो कभी पढ़ना उसको, सॉरी समय हो तो पढ़ना, सॉल्टेड ब्रेड, ब्रेड के माला बनाकर जेल के अंदर जब किया, जेल में कौन सा पवित्र आप लोगों को पता नहीं है, जेल में जो बाथरूम होता है वो ओपन नहीं होता है, सॉरी क्लोज नहीं होता है, वहीं आप कहें मुझे कैसे पता, मैं एक बार लॉकअप में गया था तो मैं देखा था, वहीं ओपन रहता, वहीं पे आप लेटरिन करो, कुछ करो, जो भी कुछ करो, मुझे लगता है सब जगह यही रूल फॉलो करते होंगे, वहीं पे इसी प्रकार से व्यवस्था हो रहती है। वहाँ वहीं पे पद्मासन लगाकर भक्त शरीर छोड़ा है मुस्कुराते हुए। तो आप ये क्या कहते हो, अब पवित्र और पवित्र? महाप्रभु सिंपल कहना है, सबाई समय बोलो, बस यही एक नियम है कि हर समय बोलते रहो।
आप कहें लॉकअप क्यों में? अरे भाई भक्ति की पहले की बात है, लाइसेंस के बिना गाड़ी चला रहे थे, कोई मर्डर नहीं किया था, तो एक घंटे के लिए देखा था हमने, ताकि आपको क्लास में बता सकूँ इस प्रकार से, समझे? हर चीज़ का प्रयोजन होता है। तो ये पता नहीं क्यों भक्त लोग बार बार पूछते हैं, पूछते रहो, कोई दिक्कत नहीं, अशुद्ध अशुद्ध का कोई मतलब नहीं, Hare Krishna मंत्र कैसे भी कर सकते हैं, ठीक है। So we'll stop here and we'll continue our discussion tomorrow. Shrimad bhagavatam की जय, Srila Prabhupada की जय, निताई गौर प्रेमानंद।